So hello guys, welcome to Goodwill Education, that is one stop destination for your English. और आज की क्लास के अंदर हम करने वाले हैं अपना day number fifteen for marathon two thousand twenty one. आशा करता हूं कि डे नंबर फोर्टीन फोर्टीन तक की सारी की सारी वीडियोस आपने जरूर देखी होंगी, और अगर अभी तक नहीं देखी हैं तो नीचे playlist का लिंक अवेलेबल है। डे नंबर वन से लेकर फोर्टीन तक सारी की सारी वीडियोस को जरूर देखें और ट्वेल्थ क्लास इंग्लिश के लिए अपना पूरा का पूरा कोर्स अच्छे तरीके से कंप्लीट करें। अगर आप लोगों को नोट्स अभी तक नहीं मिले हैं तो नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी अवेलेबल है, उसे ज्वाइन करके जो पिन सेक्शन में सबसे ऊपर टॉप पे हमारी जो बुक है टॉपर्स मैनिया का पीडीएफ वो अटैच्ड है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पूरी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं हमारे नोट्स के साथ। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज की क्लास डे नंबर फिफ्टीन के लिए।
So hello guys, welcome to Goodwill Education, that is one stop destination for your English. और आज की क्लास के अंदर हम करने वाले हैं MARATHON का डे नंबर फिफ्टीन और आज हम पढ़ेंगे पोम। पोम का नाम है my mother at six six और इसके राइटर का नाम है कमला दास। तो कमला दास के बारे में यहाँ जो इन्फॉर्मेशन गिवन है गाइज वो एनसीईआरटी टेक्स्ट से लिया हुआ है, और आप चीज़ ध्यान रखें कि एमसीक्यूज के अंदर राइटर्स के बारे में भी पूछा जा सकता है, तो आपको राइटर के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। ज़्यादा कुछ नहीं पता तो एटलीस्ट जो एनसीईआरटी में मेंशन है उतना तो आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए। तो बर्थ ईयर इनका गिवन है नाइनटीन थर्टी फोर और बर्थ हुआ है केरला में, ठीक है। अब बात करते हैं हम, ठीक है, <clears throat> इनके वर्क की। तो हम इस इस बेसिक पोम की बात करने वाले हैं, ठीक है, my mother at six six की बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ टाइटल की, तो टाइटल का नाम है my mother at six six. मतलब यहाँ पे एक ऐसी सिचुएशन कंडीशन के बारे में पोएट बताती है जब वो अपनी मदर से मिलती है और उसकी मदर की एज जो है वो उस टाइम पे सिक्सटी सिक्स है। देखो, जब भी कोई पोएट लिख रहा होता है तो पोएट को किसी चीज़ की इंस्पिरेशन की ज़रूरत होती है। Let's say अगर वो लव के ऊपर लिख रहा है तो maybe he has experienced और maybe he has seen someone experiencing the same thing और he has he has observed that situation. In the same manner कोई भी चीज़ अगर पोएट लिखता है तो वो किसी ना किसी चीज़ से इंस्पायर्ड होता है। तो यहाँ पे जो पोएट है उसकी जो पोम है my mother at six six Kamala Das की, उसके अंदर पोएट का जो एक्सपीरियंस है, कमला दास का जो एक्सपीरियंस है जब वो अपनी मदर के साथ होती है, तो वो उसने यहाँ पे शेयर कर रखा है, ठीक है। तो अगर मैं ब्रीफ की बात करता हूँ, ब्रीफ एनालिसिस की बात करूँ, ब्रीफ एनालिसिस का मतलब शॉर्ट एनालिसिस, तो here in the poem the poet tells us the experience of visiting her mother And there she realizes that her mother has become so old that she could die soon. तो यहाँ पे अगर मैं इसके वैल्यू की भी बात करता हूँ तो that is about fear of loss basically, कि एक समय के बाद हम किसी भी पर्सन से सेपरेट हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब पोएट जो है वो अपनी मदर से मिल रही होती है और मिलने के बाद जब वो वापस अपने घर जा रही है तो उसकी मदर जो है वो उसके साथ कार में है और जब वो अपनी मदर की तरफ देखती है तो उस टाइम पे उसे रियलाइज़ होता है कि उसकी मदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है और इतनी ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है कि एक समय के बाद उनकी मृत्यु हो सकती है। और ये जो you know डर है ये उसको काफ़ी ज़्यादा सताने लग जाता है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं इसके बेसिकली एनालिसिस की, कंप्लीट एनालिसिस की अगर हम बात करते हैं तो देखते हैं, देखो क्या लिखा हुआ है। मैं स्टेंजा वाइज यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, लेकिन अगर किसी को stanza wise line to line चीज़ों को समझना है तो वो हमारा एनसीईआरटी एनालिसिस जो है वो देख सकता है। हमारा एनसीईआरटी एनालिसिस जो है वो एनसीईआरटी एनालिसिस की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, जिसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, ठीक है। लेकिन फिर भी यही कहूँगा कि ये क्लास जो चल रही है वो हमारी MARATHON की चल रही है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इतना जितना मैं बता रहा हूँ अगर वो आप कर लेते हो तो, तो वो मोर देन इनफ है I believe, ठीक है। MARATHON तो हमारा चल ही रहा है, लेकिन लास्ट के टेन डेज में हमारा टेन डेज प्लेज भी आएगा and I you know want all of you to watch that ten days pledge, क्योंकि उस सीरीज uh, के अंदर जो जो चीज़ें होने वाली हैं वो uh, एकदम सटीक होने वाली हैं और एग्जाम के जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो उसी में से आएंगे। You will see that thing. Obviously marathon is you know equally important, but ten days pledge जो है वो उससे भी एक स्टेप आगे रहेगा। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं पोएट जो है वो अपनी पेरेंट्स के घर से कहाँ जा रही है, कोचीन जा रही है। तो यहाँ पे कई बच्चों को इस बात की कंफ्यूजन रहती है कि पोएट कहाँ पे रहती है। तो देखो कहाँ जा रही है वो, पेरेंट्स के घर से कोची जा रही है, ठीक है, to the Kochi airport last Friday morning. अब देखो क्या लिखा है, the poet was driving from her parents home to Cochin airport last Friday morning, her mother was sitting beside her. मतलब उस टाइम पे उसकी जो मदर है वो उसके साथ में बैठी होती है और उसकी मदर की एज कितनी है, सिक्सटी सिक्स हो चुकी है। तो उसकी जो मदर है वो डोजिंग, it means एक हल्की सी नींद ले रही है, हल्की सी झपकी ले रही है। उनकी जो आंखें हैं वो बंद हैं और जो मुंह है वो खुला हुआ है। तो her mouth remained open, her face look pale and faded. तो उस टाइम पे उसकी मदर का जो फेस है वो पेल लग रहा है, बहुत वीक लग रहा है, ठीक है, और फेडेड लग रहा है, धुंधला दिखाई दे रहा है। It was grey like ash, मतलब यहाँ पे उसकी मदर का जो फेस है वो एक ऐश जैसा दिखाई दे रहा है। ऐश का मतलब होता है राख। It looked lifeless like a corpse. तो यहाँ पे कुछ कंपैरिजन्स किए गए हैं उसकी मदर के फेस के, ठीक है। जैसे उसकी मदर के फेस का कंपैरिजन ऐश से किया गया है, राख से, जैसे एक कॉप्स का होता है। कॉप्स मतलब जैसे लाश होती है, जब उसकी बॉडी में खून का सर्कुलेशन बंद हो जाता है किसी बॉडी में तो उसका जो फेस होता है वो एक ऐश की तरह नजर आने लगता है। उसी तरह से उसकी मदर का फेस भी एक कॉप्स की तरह नजर आ रहा है। इसका मतलब कि वो बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुकी हैं। तो यहाँ पे जो You know ये फर्स्ट पैराग्राफ है, यहाँ पे मेनली कंपैरिजन की बात हो रही है और कंपैरिजन में मैंने आप लोगों को बताया होगा कि एक फिगर ऑफ स्पीच हमारी यूज होती है and that is what simile. Simile का यूज कब होता है? जब एक चीज का कंपैरिजन किसी दूसरी चीज से होता है और वहां पे कौन से वर्ड यूज हो रहे होते हैं, एज और लाइक। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लाइक वर्ड का यूज हो रहा है और ऐसे ही स्टेंजा में भी आपको ये वर्ड दिखाई दे जाएगा अगर आप स्टेंजा से पढ़ोगे तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब the lifeless and faded face of her mother pained her heart, मतलब जब वो अपनी मदर के लाइफलेस फेस को देखती है तो वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है। अब जो ये ओल्ड लेडी है, the old lady seem to be lost in her own thoughts, मतलब उसकी मदर शायद अपनी ख्यालों में है। The poet turned away her attention, अब वो अपनी मदर की तरफ से बाहर की तरफ देखने लग जाती है, मतलब वो कार के बाहर देखती है। तो ऑब्वियसली बात है, see whenever we are having some kind of negative thoughts in our mind so we don't want them to occupy our mind. तो इसीलिए हम क्या करते हैं, अपने माइंड को डाइवर्ट करते हैं इधर उधर की चीज़ों पे। तो पोएट भी क्या करती है, वो कार में जा रही होती है और जब वो अपनी मदर को देख के थोड़ा सा नेगेटिव हो जाती है और उसके मन में ख्याल आने लगते हैं कि उसकी मदर कभी भी मर सकती है, तो वो कार के बाहर देखने लगती है। The world outside was full of life and activity, और बाहर की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा लाइवली थी, एक्टिविटी में इन्वॉल्व थी। जैसे कि जो बाहर के यंग ट्रीज होते हैं वो फास्ट रन कर रहे होते हैं, काफ़ी तेज़ दौड़ रहे होते हैं। तो गाइज ये हमारा एक कॉमन एक्सपीरियंस होता है कि जब भी हम किसी कार से या किसी फास्ट रनिंग व्हीकल से ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हमें बाहर की चीज़ें जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ती हुई नजर आती हैं और उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्प्रिंटिंग कहते हैं। तो कई बार इस पोम के अंदर क्वेश्चन आ जाता है कि भाई what do you mean by sprinting, sprinting का मतलब क्या है। तो स्प्रिंटिंग का मतलब क्या है भाई, अगर एक मार्क में आएगा तो आप रनिंग लिख सकते हो, अगर दो मार्क्स में आएगा तो आप उसे एलेबोरेट कर सकते हो कि whenever we you know move through a fast running vehicle the things outside appear to be running in the opposite direction, that process is called as sprinting. और यहाँ पे अगर देखें तो कार के बाहर की चीज़ें उसकी मदर के कैरेक्टर से काफ़ी शार्प कॉन्ट्रास्ट में होती हैं। जैसे कि अगर हम उसकी मदर की बात करते हैं तो उसकी मदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा ओल्ड है, और उसी जगह पे अगर हम बात करते हैं किसकी, बाहर के इन्वायरमेंट की, तो वहाँ जो ट्रीज़ हैं उसको पोइट ने यंग रेफर किया है। कार के अंदर जो इन्वायरमेंट होता है वो थोड़ा लाइफलेस होता है, लेकिन बाहर लाइवली होता है। फिर वो कुछ बच्चों को देखती है जो कि अपने घरों से हैप्पीली बाहर निकल रहे होते हैं, ठीक है, और खेल रहे होते हैं, जबकि जो कार के अंदर का एनवायरनमेंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा डिजेक्टेड होता है। तो ये कुछ डिफरेंसेस हैं कार के अंदर के और कार के बाहर के, कि कार के अंदर एनवायरनमेंट जो था वो काफ़ी नेगेटिव था, लेकिन कार के बाहर एनवायरनमेंट काफ़ी पॉजिटिव था। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की। देखो क्या लिखा है, जब पोएट जो है वो एयरपोर्ट पहुंचती है और वहां पे एक सिक्योरिटी चेक हो रहा होता है and she was frisked up, तो उस टाइम पे जो पोएट है वो थोड़ी दूर खड़ी होती है अपनी मदर से। लिखा है she was standing a few yards away from her mother. तो वो अपनी मदर को खुद फिर से देखती है और उसे वही पेन फील होता है अपनी मदर को देख के। उसकी मदर का जो चेहरा होता है वो उसे कलरलेस नजर आ रहा होता है। कलरलेस कैसे? Uh, जैसे कि लेट विंटर मून नजर आता है। लेट विंटर मून क्या, बीतती सर्दी का चांद। तो बीतती सर्दी का जो चांद होता है वो ऑब्स्कर्ड होता है, थोड़ा सा धुंधला होता है because of the mist.
कोहरे की वजह से। वैसे ही उसकी मदर का जो चेहरा है वो कलरलेस नजर आ रहा है because of her old age, lifeless नजर आ रहा है, पेल नजर आ रहा है। Her face looked faded like the late winter's moon, यहाँ पे भी सिमली का यूज हुआ है, which had lost its shine and strength. और कहीं ना कहीं उसकी मदर के फेस ने वो शाइन, वो स्ट्रेंथ जो है वो लूज कर दी है जो पहले कभी हुआ करती थी। और ये चीज़ जो है वो ओल्ड फैमिलियर एक लेके आ जाती है। ये जो वर्ड है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई पोएट का ओल्ड फैमिलियर एक क्या था। एक का मतलब होता है दुख, तो पोएट का ओल्ड फैमिलियर एक ये था कि उसकी जो मदर है वो काफ़ी ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है और एक समय के बाद उसकी मदर की क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। तो ये उसका बहुत बड़ा फियर होता है। और कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि what was the childhood fear of the poet. तो देखो ये लिखा है हर चाइल्डहुड फियर, ये वर्ड आ गया, तो ये दोनों पूछ लिए जाते हैं, लेकिन बात एक ही है यहाँ पे। आगे देखो लिखा है लेकिन फिर भी वो कंट्रोल करती है और थोड़ा नॉर्मल दिखने की कोशिश करती है। और she scattered smiles on face, वो अपने फेस पे स्माइल दिखाती है और गुड बाय कहती है अपनी मदर को और कहती है कि काश मैं आपसे फिर मिलूंगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी पोम जो है वो खत्म होती है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ, देखो जब भी हम कोई पोम पढ़ रहे हैं गाइस तो वहां पे दो तरीके के क्वेश्चंस आपके रेज होते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो क्वेश्चंस रेज होते हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ that is R T C, ठीक है। आर टी सी का मतलब होता है रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, जिसके अंदर मेनली uh, आप लोगों को लाइन बाय लाइन पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन पता होना चाहिए, तो आप ज्यादा अच्छे से उसको आंसर कर सकते हो। और दूसरे जो क्वेश्चन रेज होते हैं वो होते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस के बेसिस पे, ठीक है। आपसे शॉर्ट क्वेश्चंस के बेसिस पे पूछा जा सकता है, तो उस बेसिस पे आपको लाइन टू लाइन पता होने की जरूरत नहीं है। अगर आपको शॉर्ट समरी भी पता है किसी भी पोम की तो आप उसे आसानी से आंसर कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं इसमें बात करता हूँ शॉर्ट क्वेश्चंस के बेसिस पे तो क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। मेनली जो पोएट है उसका चाइल्डहुड फियर क्या था, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे। स्प्रिंटिंग किसको बोला गया है, लास्ट में वो अपनी मदर को सी you soon अम्मा कहती है तो वो क्या सिग्निफाई करता है, तो वो यही सिग्निफाई करता है कि वो एक्सपेक्ट करती है कि वो अपनी मदर से मिलेगी, लेकिन कहीं ना कहीं उसे अपने दिल में पता होता है कि शायद ही वो अपनी मदर से कभी मिल पाएगी, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं। हालांकि जो हमारा डे नंबर सिक्सटीन होगा उसके अंदर मैं क्वेश्चंस डिस्कस कर लूंगा, तो चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। हमारे जो प्रीवियस क्वेश्चंस आ रखे हैं आर टी सी के अंदर, शॉर्ट क्वेश्चंस के अंदर, तो वो सारी की सारी चीज़ें भी डिस्कस हो जाएंगी और कौन सी कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज हुई है ये सारी की सारी चीज़ें भी उस डे के अंदर आ, हमारी आ जाएंगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं मैसेज की। तो देखो मैसेज क्या है यहाँ पे, सबसे पहली चीज़ लिखी है the poem compose in blank verse expresses. अब ब्लैंक वर्स का मतलब क्या होता है, देखो ब्लैंक वर्स का मतलब होता है जिसकी कोई एक प्रॉपर राइम स्कीम नहीं होती ना, उसको हम ब्लैंक वर्स कहते हैं, ठीक है। तो ये पोम जो है वो एक ब्लैंक वर्स है जो एंग्विश दिखाती है एक डॉटर का, ठीक है, दुख दिखाती है of her mother's advancing age की, उसकी मदर की जो एज है वो बढ़ते जा रही है, and the fear of permanent separation from her, और कहीं ना कहीं एक डर है अंदर कि मेरी मदर से जो मेरा सेपरेशन है वो हो जाएगा। और यहाँ पे my mother at six जो है वो सिंबलाइज करता है the fast paced life, life जो बहुत तेजी से बढ़ रही है, और एक इनएविटेबल डेथ। इनएविटेबल क्या होता है, इनएविटेबल वो चीज़ होती है जिसको हम एस्केप नहीं कर सकते।
Youth and loved ones, एक एक करके हम सबको खो देते हैं कहीं ना कहीं। The poet is agonised by her mother's. Agonised का मतलब देखो यहाँ पे एस ई डी लिखा है मैंने, ठीक है, Z E D S E D that is okay, but ये अमेरिकन इंग्लिश में थोड़ा गलत हो जाता है, ठीक है, तो ये थोड़ा सा फर्क है। तो the poet is agonised मतलब वो दुखी है by her mother's advancing age and fear of her imminent death. तो यहाँ पे अगर मोटा मोटा मैं बात करूँ कि क्या है इसके अंदर, तो that is about fear of loss, ठीक है। स्पेशली यहाँ पे अपने लव्ड वन बिलव्ड्स की जो लॉस होने का फियर है उसकी ज़्यादा बात यहाँ पे की गई है। तो यहाँ पे गाइज हमारा डे नंबर फिफ्टीन जो है पूरा का पूरा कंप्लीट होता है। और आशा करता हूँ गाइज MARATHON में मज़ा आ रहा है आप लोगों को, ठीक है। अगर मज़ा आ रहा है तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, बेल आइकन को जरूर हिट करना है लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए। मैं देखता हूँ कि कई सारे बच्चे जब तक मैं लिंक फॉरवर्ड नहीं करता हूँ उनको व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे, they don't come to know कि MARATHON की वीडियो आई या नहीं आई। यार मतलब कुआं प्यासे के पास जाता है या प्यासा कुएं के पास आता है, क्या कौन सी चीज़ रियल है? तो यार तुम्हें खुद आने की ज़रूरत है। Make sure you subscribe the channel, hit the bell icon, ताकि आपको MARATHON की क्लासेस की सारी की सारी वीडियोस की जो नोटिफिकेशंस है वो टाइम पे मिलती रहे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करो। जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा हमारे चैनल के लिए और आप लोगों के लिए भी। क्यों? क्योंकि कर भला तो हो भला। तो thank you so much for watching this video. Keep watching Goodwill Education, that is one stop destination for your English.